दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप पर कोई भी फ़ोटो या फिर वीडियो आता है, वो डायरेक्टली आपके गैलरी में सेव हो जाता है। आप इसको बंद करना चाहते हैं कि ये ऑटोमेटिकली सेव ना हो आपकी गैलरी में, तो आप ये कैसे करेंगे? इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपने फ़ोन में व्हाट्सएप ओपन कर लीजिए। जैसे ही आप व्हाट्सएप ओपन करेंगे, आपको मिलेगा यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस। यहाँ पे ऊपर आपको थ्री डॉट्स दिखेंगी, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा चैट्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक मीडिया विजिबिलिटी का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको इसको यहाँ पर ऑफ कर देना। जैसे ही आप इसको ऑफ कर देंगे, उसके बाद कोई भी आपको व्हाट्सएप पर फोटो भेजे या फिर वीडियो भेजे, कोई भी ग्रुप पर आए, तब भी वो आपके जो है फ़ोन में गैलरी में जो है वो ऑटो सेव नहीं होगा, वो आपको गैलरी में नहीं दिखाएगा। अगर आप चाहते हैं कि किसी एक बंदे की ऐसा करना कि उसकी जो भी आप वो व्हाट्सएप पे भेजे फ़ोटो वीडियो वो गैलरी में ना सेव हो, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर उसके नंबर पे क्लिक करना है और यहाँ पे उसके नाम दिखा रहा होगा उस पर क्लिक करिए। यहाँ पे आपको मीडिया विजिबिलिटी का एक ऑप्शन दिखेगा नीचे की साइड, उस पर क्लिक करिए और यहाँ पर नो पे क्लिक करके ओके कर दीजिए। तो इससे होगा क्या, जिस बंदे के चैट में जाके आप ये करेंगे उसका वो जो भी फोटो वीडियो आपको भेजेगा वो आपको नहीं दिखाएगा गैलरी में। बट अगर आप यहाँ से कर देंगे सेटिंग से, तो कोई भी आपको भेजेगा, चाहे कोई ग्रुप पर आए कुछ भी आए, ठीक है, वो आपके गैलरी में ऑटो सेव नहीं होगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।